जय हिंद, जय हिंदी। Hans Vahini Classes Ayodhya महामसोधा मोती नगर में मैं रामशंकर दुबे अपने सभी छात्रों का स्वागत करता हूं। बच्चों, इस वीडियो में हम सब Class-9th की साइंस जो CBSE board की NCERT की पुस्तक है को पढ़ने का प्रयास करेंगे। Is matter around us part 2 में हम सब व्हाट इज ए सस्पेंशन, घोल क्या है, आज पढ़ेंगे। नॉन होमोजेनियस सिस्टम, जो सजातीय प्रणाली नहीं है, लाइक जैसे दोज हुए ऑब्टेन जो पाए गए हैं बाई ग्रुप सी के द्वारा इन एक्टिविटी 2.2 में, इन व्हिच जिसमें सॉलिड ठोस आर हैं डिस्प्रीड डिस्पर्ड प्रकीर्णित हो गए हैं, फैल गए हैं, इन लिक्विड तरल पदार्थ में आर कॉल्ड कहा गया है, सस्पेंशंस घोल कहा गया है। ए सस्पेंशन एक घोल इज है ए हेट्रोजीनियस मिक्सचर, एक विजातीय मिश्रण है, इन व्हिच जिसमें द सॉल्यूट पार्टिकल्स घुले हुए पदार्थ के कण डू नॉट डिजॉल्व घुलते मिलते नहीं हैं, बट रिमेन सस्पेंडेड रहते हैं मुक्त अवस्था में, थ्रू आउट पूरे में मुक्त अवस्था में रहते हैं, बल्क ऑफ द मीडियम पूरी भारी मात्रा में रहते हैं, माध्यम में रहते हैं। पार्टिकल्स कण ऑफ ए सस्पेंशन एक घोल के आर विजुअल दृश्यमान होते हैं, दिखाई देते हैं, टू नेक आई नंगी आंख से, खुली आंख से। प्रॉपर्टी संपदा ऑफ ए सस्पेंशन घोल की, सस्पेंशन घोल इज है ए हेट्रोजीनियस मिक्सचर एक विजातीय मिश्रण है। द पार्टिकल्स ऑफ सस्पेंशन कण घोल के कैन बी सीन देखे जा सके हैं बाई नेक्ड आई खुली आंखों से। द पार्टिकल्स कण ऑफ ए सस्पेंशन घोल के स्कैटर बिखेर देते हैं, ए बीम किरण बिखेर बिखेरते हैं ऑफ लाइट प्रकाश की, पासिंग थ्रू जो गुजर रही हो, थ्रू सीधे इट से, एंड और मेक इट कर देते हैं इसके पथ रास्ते को विजुअल दृश्यमान कर देते हैं, दिखाई देने वाला कर देते हैं। दी सॉल्यूट पार्टिकल्स सॉल्यूट घुले हुए पदार्थ के कण सेटल डाउन नीचे बैठ जाते हैं, व्हेन सस्पेंशन जब घोल इज लेफ्ट छोड़ दिया गया हो, अनडिस्टर्ब्ड अनडिस्टर्ब्ड बिना छेड़े हुए छोड़ दिया गया हो तो जो घुले हुए पदार्थ के कण हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। दैट इज वो है कि एक सस्पेंशन एक घोल इज ए अनस्टेबल अस्थिर है, तो दे कैन बी सेपरेटेड उन्हें अलग किया जा सका है फ्रॉम द मिक्सचर मिश्रण से बाई प्रोसेस प्रक्रिया के द्वारा, फिल्ट्रेशन छन्नीकरण की प्रक्रिया के द्वारा उन्हें अलग किया जा सका है।
व्हेन जब द पार्टिकल्स कण सेटल डाउन बैठ जाते हैं नीचे, तो दी सस्पेंशन घोल ब्रेक टूट जाता है, ठोस कण नीचे हो जाते हैं और तरल पदार्थ ऊपर हो जाता है। And it does not scatter light, और यह प्रकाश नहीं बिखेरता एनी मोर और ज़्यादा। तो what is a colloidal solution, colloidal solution क्या है, घोल क्या है? दी मिक्सचर मिश्रण ऑब्टेन जो पाया गया है बाय ग्रुप डी के द्वारा इन एक्टिविटी 2.2 में is called कहा गया है एक कॉलोडियल और ए कॉलाइड अथवा और ए कॉलोडियल सॉल्यूशन अथवा कॉलोडियल घोल के रूप में जाना गया है। दी पार्टिकल कण ऑफ ए कॉलाइड के आर हैं यूनिफॉर्मी, यूनिफॉर्मली स्प्रेड समान रूप से फैल गए हैं, थ्रू आउट द सॉल्यूशन पूरे घोल में फैल गए हैं। Due to the relatively, due to के कारण, संबंध के कारण, स्मॉलर साइज छोटे आकार के होने के संबंध के कारण ऑफ पार्टिकल कणों के एज कंपेयर जिसे तुलना की गई है to that of a suspension एक घोल की। The mixture मिश्रण अपीयर नज़र आता है टू बी होमोजेनियस सजातीय नज़र आता है मिश्रण, बट लेकिन एक्चुअली वास्तव में एक कॉलोडियल सॉल्यूशन एक कॉलोडियल घोल जो होता है is a heterogeneous mixture होता है, विजातीय मिश्रण होता है, क्योंकि होमोजेनियस मिश्रण सजातीय होता है, घुलने वाले पदार्थों के कण और विलायक के आपस में बराबर मिल जाते हैं, लेकिन हेट्रोजीनियस में विलायक के और घुलने वाले पदार्थ के कण आपस में मिलते नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए मिल्क दूध, because क्योंकि of the small size, small size माने छोटे आकार का होने के कारण आप कॉलोडियल पार्टिकल, इसके कॉलोडियल जो कॉलोडियल क्या है, जो, अ, कण मिल जाते हैं एक दूसरे में, वो कण वी कैन नॉट सी हम देख नहीं सकते हैं देम उन्हें विथ नेक्ड आई खुली आंखों से, बट लेकिन दीज पार्टिकल्स ये कण कैन इजीली स्कैटर आसानी से बिखेर सकते हैं, ए बीम एक किरण बिखेर सकते हैं आप विजुअल लाइट जो दिखने वाला प्रकाश होता है, एज ऑब्जर्व जैसे पाया गया है इन एक्टिविटी 2.2 में पाया गया है। तो this scattering of a beam यह बिखरना किरण का of a light of light प्रकाश के इज कॉल्ड कहा गया है, टेंडल इफेक्ट कहा गया है, टेंडल प्रभाव कहा गया है। आफ्टर द नेम जो के नाम के ऊपर है, आप साइंटिस्ट वैज्ञानिक के नाम के ऊपर है, हु डिस्कवर्ड जिसने खोज की थी, दिस इफेक्ट इस प्रभाव की खोज की थी। टेंडल इफेक्ट कैन सकता है आल्सो भी बी ऑब्जर्व पाया जा सका है व्हेन जब ए फाइन बीम एक महीन किरण ऑफ लाइट प्रकाश की इंटर्स प्रवेश करती है ए रूम एक कमरे में थ्रो ए स्मॉल होल सीधे एक छोटे से छिद्र से प्रवेश करती है। तो this happen ये होता है ड्यू टू के कारण स्कैटरिंग ऑफ लाइट प्रकाश के बिखरने के कारण होता है बाय the particles जो उसके कण बिखर जाते हैं ऑफ डस्ट धूल के एंड स्मोक और धुएँ के इन दी एयर हवा में, उसी कारण टिंडल इफेक्ट होता है। टिंडल इफेक्ट, टिंडल प्रभाव can be observe पाया जा सका है व्हेन जब सनलाइट सूरज का प्रकाश पासेस गुजरता है थ्रो सीधे दी कैनोपी शंक्वाकार ऑफ डेंस फॉरेस्ट घने जंगल से। इन दी फॉरेस्ट जंगल में मिस्ट धुंध कॉन्टेन जिसके पास है टिनी ड्रॉपलेट छोटी छोटी बूंदें हैं ऑफ वाटर पानी की which act जो काम करती हैं एज पार्टिकल्स कणों के रूप में काम करती हैं आप कोलाइड के कणों के रूप में काम करती हैं डिस्पर्ड इन एयर वे प्रकीर्णित हो जाती हैं फैल जाती हैं हवा में। प्रॉपर्टी संपदा आप ए कोलाइड की संपदा क्या है? ए कोलाइड is है ए हेट्रोजीनियस मिक्सचर है एक विजातीय मिश्रण है इसके घोलने वाले और घुलने वाले के कण आपस में पूर्ण रूप से मिलते नहीं हैं जो खुली आँखों से नज़र आते हैं। तो the size आकार ऑफ पार्टिकल्स कणों का ऑफ ए कोलाइड के घोल के का इज है टू स्मॉल ज़्यादा छोटा है टू बी इंडिविजुअली सीन जो अलग अलग नज़र आया है बाई नेक्ड आई खुली आंख से। कॉलाइड आर आर हैं बिग बड़े हैं एनफ पर्याप्त टू स्कैटर ए बीम एक किरण को बिखेरने के लिए आप लाइट प्रकाश के पासिंग जो गुजर रही है थ्रो it सीधे इससे एंड और मेक it पथ कर देते हैं इस पथ इसके रास्ते को विजुअल दृश्यमान कर देते हैं दिखने वाला कर देते हैं। तो they do not settle down वे नीचे नहीं बैठते व्हेन जब लेफ्ट छोड़ दिया गया हो उन्हें अनडिस्टर्ब बिना छेड़े हुए छोड़ दिया गया हो तो वो नीचे नहीं बैठते। That is वो है एक कॉलाइड इज है क्विट स्टेबल पूर्ण आ, पूर्ण स्थिर है। दे वे can not नहीं सकते हैं बी सेपरेटेड अलग नहीं किए जा सके हैं फ्रॉम the mixture मिश्रण से बाई प्रोसेस प्रक्रिया के द्वारा फिल्ट्रेशन छन्नीकरण की प्रक्रिया के द्वारा उन्हें अलग नहीं किया जा सका है। बट लेकिन ए स्पेशल टेक्निक एक विशेष तकनीकी ऑफ सेपरेशन पृथकीकरण की नाउन जानी गई है एज सेंट्रीफ्यूगेशन के रूप में जानी गई है। ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल क्या है? अपकेंद्री बल है। परफॉर्म किया गया है एक्टिविटी 2.5 में। Can be use इस्तेमाल किया जा सका है टू सेपरेट अलग करने के लिए कॉलोडियल पार्टिकल्स एक जो ठोस कण होते हैं जो आपस में मिलते नहीं हैं, नज़र आते हैं, उनके कणों को सेपरेट करने के लिए। The component अवयव ऑफ एक कॉलोडियल सॉल्यूशन, एक कॉलोडियल घोल का, आर हैं the dispersed phase. Dispersed means प्रकीर्णित होने वाला, फेस अवस्था है, एंड the dispersion और प्रकीर्णन का मीडियम माध्यम है। The solute घुला हुआ पदार्थ, लाइक जैसे कंपोनेंट अवयव आर अथवा the dispersed particles और प्रकीर्णित कण इन ए कोलाइड, एक कोलाइडल घोल में, फ्रॉम the dispersed face जो प्रकीर्णित अवस्था है, एंड the component अवयव इन व्हिच जिसमें the disperse face ये प्रकीर्णित अवस्था इज है सस्पेंडेड मुक्त अवस्था में है, is noun जाना गया है, एज the dispersing medium प्रकीर्णित माध्यम के रूप में जाना गया है। कोलाइड are हैं क्लासिफाइड वर्गीकृत किया गया है अकॉर्डिंग के अनुसार टू the state स्थिति के अनुसार अवस्था के अनुसार सॉलिड ठोस लिक्विड तरल और गैसीय अवस्था के अनुसार ऑफ the dispersing medium जो प्रकीर्णित करने वाला माध्यम है, एंड और the disperse face और प्रकीर्णित करने वाली जो अवस्था है। ए फ्यू कॉमन एग्जाम्पल कुछ सामान्य उदाहरण आ रहे हैं, गिवन दिए गए हैं इन टेबल 2.1 में। फ्रॉम this table इस तालिका से you can see तुम देख सकते हो दैट की they are very common वे बहुत ही सामान्य हैं एवरीडे लाइफ दैनिक जीवन में। बच्चों पढ़ाना समझ में आया है और अभी तक आपने Hans Vahini classes Ayodhya YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा वादा है धीरे धीरे पढ़ाई ज़रूर आपको समझ में आएगी। बच्चों के लिए हमारा संदेश, संसार की जितनी ज़्यादा से ज़्यादा भाषाओं को सीख सको सीख लो उत्तम है। अपनी मातृभाषा हिंदी सर्वोत्तम है, इसीलिए हिंदी का आदर करें, इसका अनादर न होने दें। अपने दैनिक कार्यों को हिंदी में ही करें, क्योंकि हिंद और हिंदी एक दूसरे के पूरक हैं। इसीलिए हमारे सभी छात्र और हमारे सभी फॉलोअर हमारे साथ बोलेंगे जय हिंद, जय हिंदी।